असलाम लेकुम बच्चो आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्री प्राइमरी काईदा अवल प्यारे बच्चो हमारे पिछले लेक्चर में हम लोगों ने अलिफ और अलिफ मता के बारे में पढ़ा था हमारा आज का लेक्चर है हरूफ तहजी का तीसरा हर्फ बे क्या है बे हरूफ तहजी का तीसरा हर्फ है बे अके बच्चो यह हमें एक बाघ दे दिया यह ध्यार प्यार प्यांने, यहां पर क्या है क्या है मूँक्ति दो हैं जो बहें से बन रही हैं सबसे पहले बैसे मैं से बादल fact बे से बादल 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 बे से बादल इस सीन में हमें क्या नज़र आ रहा है बे से कौन से चीज़ है बादल बे से बादल अब दूसरी चीज़ क्या है बे से बिल्ली बे बादल बे बिल्ली ओके बच्चो अब हम इसी सफ़े पे बे से कुछ मजीद चीजों के नाम सीखेंगे तो शुरू करते हैं यह क्या है बस्ता बे बस्ता यह क्या है बतख आपके पास बस्ता भी होगा आपने बतख भी देखी होगी बे से क्या है बंदर यह क्या है बंदर तो हमने इस सफ़े पे क्या सिखा बे से पांच इल्फास बे से पांच इल्फास बे बादल, बे बिल्ली, बे बस्ता, बे बत, बे बंदर Pre-Primary अवल उर्दू सफा नमबर 22 सुनिये और पढ़िये बच्चों, इस किताब में हम लोग बे से कुछ मजीद इलफास पढ़ेंगे और जो पड़े हैं उन्हें रिवाइस करेंगे, उनकी दोहराई करेंगे बे बतख, बे बतख, बे बंदर, बे बस्ता बे बतख, बे बस्ता, बे बंदर और ये क्या है? बे बल्ला बल्ला कहते हैं बैट को अब आपने बतक भी देखी होगी, बंदर भी देखागा, बस्ता आपके पास है और अक्सर बच्चों के वाइस के पास बला भी होगा तो बेसिक कौन से लवस है? बे बता, बे बस्ता, बे बंदर, बे बला सफ़ा नमबर 23 सरगर्मी, तस्वीर में रंग भरिये और नकाद पर पैंसिल फेरिये प्यारे बच्चों, हम इस सफ़े पे बे को लिखना सीखेंगे कि बे को किस तरह से लिखा जाता है? उसके लिए हम कौन सी सरगर्मी करेंगे? नकाद पर पैंसिल फेरेंगे और उसके इलावा इस तस्वीर पर में रंग भरेंगे यह तस्वीर किसकी है? बंदर, बे बंदर, बे बंदर ओके बच्चों, अब हम बे बनाना सीखेंगे नकाद को मिलाते हुए, यहां पर यह देखे, यह एक एरो है यह एरो किस तरफ जा रहा है? लेफ्ट साइड की तरफ Students, आपने अकसर बोट देखी है, कश्टी देखी है आपने यह बे की शकल हम लोग एक कश्टी से मिलती जूलती कह सकते हैं जिस तरह एक बोट बनी होती है, उसी तरह से यह बे बना हुआ है इसके दोनों कोने उपर से देखे, उपर की तरफ है और दर्मियान से यह फ्लैट है हमने क्या करना है? नकात को मिलाते हुए बे लिखना है, बे बंदर अब हमने इन नकात को मिलाया और बे के नीचे नुकता कितना है? एक बे के नीचे नुकता कितना है? एक ओके स्टूडंट्स इस सफ़े पर कुछ और एक्टिविटी सरगर्मी है हम उसे भी हल करते हैं वहाँ पर भी क्या है हमने नकात को मिलाते हुए बे लिखना है नकात को मिलाईए और लिखिए बे नकात को मिलाईए और लिखिए बे बे के नीचे कितने नुक्ते हैं? एक, बे के नीचे कितने नुक्ते हैं? एक, नकात को मिलाते हुए हमने बे लिखना है, फिर से नकात को मिलाते हुए हमने क्या करना है? बे लिखना है, बे बिल्ली, बे बंदर, बे बस्ता, सफ़ा नमबर 24, पढ़िये और लिखिये, बे बतख, यहां बे भी हमने क्या करना है, नकात को मिलाना है, और क्या लिखना है, बे, बे के निचे कितने नुक्ते हैं, एक, बे के निचे कितने नुक्ते हैं, एक, बे, बे बतख, बे, बतख, बे बतख प्यारे बच्चों इसी तरह से आपने ये पूरा बॉक्स हल करना है सफ़ा नमबर पच्चिस बे की अवाज से शुरू होने वाली तस्वीरों को बे से मिलाईे प्यारे बच्चों यहां पे उन्होंने कुछ तस्वीरे दे दी हैं जिसमें से कुछ इल्फाज क्या है जो बे से शुरू होते हैं हमने सिर्फ उन इल्फाज को की तस्वीरों को बे से मिलाना है बे बल्ला बे बल्ला तो इसके शुरू की अवाज बे है जी तो हम इसको इसके साथ मिलाएंगे तोएं तोटा तोएं तोटा तो क्या ये बे से शुरू होता है नहीं तो हम इसको इससे नहीं मिलाएंगे बे बस्ता तो इसके शुरू के वास क्या है बे तो हम क्या करेंगे इसको इससे मिलाएंगे काफ कीनो काफ कीनो तो क्या ये बे से शुरू होता है? नहीं सरगर्मी नमबर दो बे वाली बत्खों के गेड़ दाइरा लगाए प्यारे बच्चों ये एक जोहर बनावा है इसके अंदर बहुत सी बत्खें है प्यारे बच्चों यहाँ पे एक जोहर दे दिया गया है इसमें क्या है? बहुत सी बत्खें है ठीक है? हमने क्या करना है? इस पानी वाली तस्वीर में सिरफ बे वाली बत्खों को के गेड़ दाइरा लगाना है तो देखते हैं ये क्या है? बे तो हम क्या करेंगे इसके गेड़ दाइरा लगाएंगे पे तो क्या ये बे है नहीं बे पे बे ओके स्टूड़न्स तो यहां पे तीन ऐसी बत्थे हैं जो है बे वाली बे बत्थ